नमस्कार, news world india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। जोशीमठ ब्लॉक सभागार में आयोजित तहसील दिवस में आज फरियादी और जनप्रतिनिधियों की अधिकांश कुर्सियां खाली नजर आई है। सभागार में अधिकतर कुर्सियों में विभाग के अधिकारियों की भीड़ नजर आई है। वहीं तहसीलदार जोशीमठ रविंद्र शाह को अध्यक्षता में आयोजित इस तहसील दिवस में ही विद्युत विभाग, कृषि, राजस्व, पशुपालन, स्वास्थ्य और इसके साथ ही शिक्षा सहित वन विभाग, पी डब्ल्यू डी विभाग और अन्य विभागों के करीब बीस विभागीय अधिकारीगण जो है मौजूद रहे हैं और वहीं फरियादों की संख्या महज आधा दर्जन से कम नजर आई है। वहीं तहसील दिवस में ही आपको बता दें कि दोपहर तक कुल तीन शिकायतें दर्ज हुई हैं, जिसका तहसीलदार जोशीमठ द्वारा संबंधित विभाग के अधिकारी को शीघ्र निराकरण करने के आदेश दिए। बता दें आपको कि तहसील दिवस जनप्रतिनिधियों की खाली कुर्सियां सीमांत के विकास कार्यों के प्रति प्रशासन और सरकार की संजीदगी साफ बयां करती नजर आई है। और इसी खबर पर हमारे साथ चमोली से हमारे सहयोगी पुष्कर सिंह नेगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पुष्कर, बताया जा रहा है, जैसे जानकारी है, तहसील दिवस में फरियादी की जो कुर्सियां हैं वो खाली नजर आई हैं।
आ, बिल्कुल, देखिए सुमन, आपको बता दूं कि जिस तरह से मुख्यमंत्री ने कहा था कि हर मंगलवार को जो है जनता दरबार लगेगा, लेकिन जोशीमठ ब्लॉक की अगर यहाँ पे बात करी जाए, जोशीमठ ब्लॉक में जब तहसील दिवस का आयोजन यहाँ पे किया गया जन समस्याओं को लेकर, तो यहाँ पे जो है क्योंकि जोशीमठ एक ऐसी स्थिति से इस समय गुजर रहा है, यहाँ पे भूधसाव हो रहा है, तो फरियादी यहाँ पे ना पहुंचना मुमकिन ही है कि न पहुंचे, क्योंकि जिस तरह से बिजली, पानी, स्वास्थ्य, सड़क जैसी सुविधा जो सुविधाएं ग्रामीणों को नहीं मिल पाती, उसको लेकर जो है जनता यहाँ पे पहुंचती है। लेकिन कल का जिस तरह से वाकया जो है, कल यहाँ पे नहीं पहुंच पाए थे फरियादी, तो कहीं ना कहीं जिस तरह से केवल पी डब्ल्यू डी विभाग और जल संस्थान और तमाम सारे लोग यहाँ पे पहुंचे हुए थे। हालांकि फरियादी यहाँ पे जो ब्लॉक स्तर पे जो जन समस्याओं के लिए जो शिविर लगाया गया, यहाँ पे फरियादी कम पहुंचे, लेकिन अधिकारी यहाँ पे पहुंचे हुए थे। लेकिन जो भी अधिकारी यहाँ पे पहुंचा हुआ था या जो भी संबंधित फरियादी यहाँ पे पहुंचा था, उसकी जो भी समस्या थी उसको त्वरित यहाँ पे उसका निराकरण किया गया। हालांकि जो बड़ी समस्या थी उसको जो है विभाग के लिए यहाँ पे स्थानांतरित कर दिया गया। सुमन।
आ, बिल्कुल पुष्कर, अगर लोगों की मौजूदगी के बारे में अगर बात की जाए तो कितने लोगों की वहां पर मौजूदगी रही है, उनकी समस्याओं का कितना निराकरण हुआ है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखिए सुमन, आपने सही कहा कि जो लोग यहाँ पे पहुंचे हुए थे, यानी जोशीमठ ब्लॉक एक सबसे दूरस्थ ब्लॉक है, क्योंकि यहाँ पे जो भू भू खिसकाव की स्थिति भी यहाँ पे बनी हुई है, तो इसको लेकर प्रशासन के द्वारा जो भी यहाँ पर नगर पालिका हो या नगर पंचायत हो या आपकी जो पी डब्ल्यू डी हो, जो लोग यहाँ पर आए थे या समाज कल्याण से जिन लोगों की वृद्धा पेंशन हो या या आपको जो विकलांग पेंशन हो, इनको लेकर जो है चाहे समाज कल्याण के अधिकारी को यहाँ पे निर्देश किया गया, जो जिला अधिकारी थे यहाँ पे पहुंचे हुए थे, इनके द्वारा यहाँ पे निर्देश किया गया जिन लोगों की यहाँ पे पेंशन को लेकर यदि कोई समस्या है तो तुरंत इनकी कार्रवाई की जाए और यदि विकलांग यदि कोई बैठ यहाँ पे पहुंचता है या यदि उसका सर्टिफिकेट बनना है या विधवा पेंशन को लेकर या मकान से संबंधित प्रधानमंत्री आवास को लेकर यदि कोई यहाँ पे पहुंचता है तो तुरंत इन पर कार्रवाई की जाए। हालांकि फरियादी यहाँ पे जो शिकायत करता थे वो बहुत कम यहाँ पे नजर आए, तो उनकी जो शिकायतें थी उनको उनका भी यहीं पे जो निपटारा जो है कर दिया गया।
जी पुष्कर सिंह, आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अहम जानकारी देने के लिए।
सुमन।
तो चमोली से खबर बता रहे थे आपको, जहां पर तहसील दिवस में फरियादी नदारत नजर आए हैं। हालांकि फरियाद लेकर कुछ लोग मौके पर पहुंचे हुए थे। देर रात मसूरी मॉल रोड पर तब हंगामा हुआ जब दिल्ली से शराब कारोबारियों के सुरक्षा कर्मियों ने मॉल रोड पर गाड़ी में लगे हूटर को बजाकर चला रहे थे। आपको बता दें, जिसमें स्थानीय लोगों ने हूटर बजाने को लेकर मना किया, जिसके बाद दोनों गुटों में कहासुनी हो गई और शराब व्यापारियों के सुरक्षा कर्मियों ने स्थानीय दुकानदारों के साथ मारपीट की और दुकान में रखा सारा सामान फेंक दिया और जिसके बाद स्थानीय दुकानदारों ने शराब कारोबारियों के सुरक्षा कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। स्थानीय लोगों ने पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद के नारे लगाए हैं, जिस पर स्थानीय लोगों और पुलिस के बीच नोकझोंक हो गई। नोकझोंक होने पर व्यापारियों ने मॉल रोड पर सभी दुकानें बंद कर धरना दिया। स्थानीय व्यापारियों का कहना है कि स्थानीय लोगों को पाँच बजे के बाद मॉल रोड में नहीं आने दिया जाता, फिर ये वी I P कैसे होटल बजाते हुए मॉल रोड में गाड़ियां घुमा रहे हैं। हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विवि के चौरासे परिसर में उस समय अफरा तफरी मच गई जब बताया जा रहा है कि एक विशालकाय कोबरा सांख्यिकी विभाग में जा घुसा और कोबरा को देख कर्मचारियों के हाथ पांव फूल गए और तब कोबरा परिसर में रहा और तब तक उनकी सांसें अटकी रही। परिसर में मौजूद लोगों के बीच ही कोबरा को देखने की उत्सुकता के साथ डर भी बना रहा और कोबरा करीब दस मिनट तक परिसर में ही रहा। तब तक लोग उसका वीडियो बनाते रहे और काफी देर बाद कोबरा परिसर से बाहर निकल गया और गनीमत रही कि इन दिनों ही गढ़वाल विवि में शीतकालीन अवकाश है और ऐसे में छात्रों के परिसर में न होने से बड़ा हादसा होते होते टल गया। ड्रग्स की ड्रग्स फ्री देवभूमि अभियान के तहत हरिद्वार पुलिस कप्तान अजय सिंह निर्देश पर ही नशे के विरुद्ध लगाए जा रहे अभियान में क्लियर थाना पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। थाना पुलिस ने एक सौ तीन दशमलव पैंतीस ग्राम स्मैक के साथ ही एक धंधेबाज को भी गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से एक इलेक्ट्रॉनिक तराजू और स्मैक बेचकर कमाए करीब साढ़े छह हजार रुपए भी बरामद कर लिए गए हैं। मामले का खुलासा होते ही रुड़की सिविल लाइन कोतवाली में एस पी देहात स्वपन किशोर सिंह ने किया है। और एस पी देहात स्वपन किशोर सिंह ने बताया है कि ड्रग्स फ्री देवभूमि मिशन दो हज़ार पच्चीस अभियान के तहत ही हरिद्वार वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अजय सिंह के निर्देशन पर जनपद भर में नशे के खिलाफ बड़ा अभियान चलाया जा रहा है। और इसी कड़ी में क्लियर थाना अध्यक्ष जहांगीर अली की टीम को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है और पुलिस टीम में नशे के एक धंधेबाज को करीब ग्यारह लाख की एक सौ तीन दशमलव पैंतीस ग्राम स्मैक के साथ गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार धंधेबाज सद्दाम उर्फ गुल्लू पुत्र सलीम निवासी ग्राम कासमपुर थाना पथरी पिछले काफी समय से नशे के धंधे में लिप्त था, जिसकी तलाश पुलिस कर रही थी। बताया जा रहा है कि एस पी देहात स्वपन किशोर ने थाना अध्यक्ष जहांगीर अली और उनकी टीम की पीठ थपथपाई है। चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। एम्स ऋषिकेश की इमरजेंसी में पेशेंट को रिसीव करने में अब और आसानी हो सकेगी। नई सुविधा से मरीज के इलाज में विलंब नहीं होगा और उसे तत्काल ही इलाज की सुविधा मिल सकेगी। अस्पताल की सुविधाओं में इजाफा करते हुए मंगलवार को संस्थान की कार्यकारी निर्देशक डॉक्टर मीनू सिंह द्वारा इमरजेंसी विभाग का विस्तीकरण कर पेशेंट रिसीविंग में उद्घाटन किया गया है। बता दें आपको कि जिससे आपात स्थिति के मरीजों के इलाज हो सके। और एम्स ऋषिकेश ने मंगलवार को से ही इमरजेंसी विभाग की व्यवस्थाओं में बदलाव कर मरीजों के लिए सुविधाएं बढ़ा दी हैं। और सुविधाओं में बढ़ोतरी होने से जहां इमरजेंसी गेट तक पहुंचने वाले मरीज का अब बिना समय गंवाए तत्काल ही इलाज शुरू किया जा सकेगा, वहीं इमरजेंसी विभाग में एक ही समय में अब तक एक साथ ही चालीस मरीजों को देखा जा सकेगा। संस्थान की कार्यकारी निर्देशक डॉक्टर मीनू सिंह ने मंगलवार को नई व्यवस्था के तहत इमरजेंसी के पेशेंट रिसीविंग बे का उद्घाटन किया। उन्होंने इस सुविधा को मरीजों के लिए बहुलाभकारी बताया है।
नए चेंजेस होने जा रहे हैं।
ये इमरजेंसी का एरिया जो है ये ऑलरेडी एक रास्ते का थरोफेयर था। एक्चुअली यहाँ पे ज़्यादातर लोग आगे पीछे घूमते रहते थे, तो इससे हमने इमरजेंसी को दे दिया एरिया को, ताकि ये पेशेंट को रिसीव करने के लिए और उनको ट्राइज करने के लिए। ट्राइज एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है इमरजेंसी में कि जब पेशेंट आता है तो ये देखने की ज़रूरत होती है कि वो कितना बीमार है, कि उसको रिससिटेशन की ज़रूरत है या उसको वेंटिलेशन की ज़रूरत है या उसको कोई इंजेक्शन की ज़रूरत है या सिर्फ ऑक्सीजन की ज़रूरत है। तो वो असेसमेंट जैसे आपने देखा वो पहले की जाती है, जो इमीडिएटली डोर स्टेप पे है। अब जैसे ही पेशेंट एम्बुलेंस से उतरेगा या उसे उतारा जाएगा और ट्रॉली पे डाला जाएगा तो इमीडिएटली यहाँ पे आके उसका विद इन सेकेंड्स मतलब ये सारा उसका चेकअप हो सकता है।
और इसी खबर पर हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संजय, अस्पताल में अब मरीजों को किस तरह की सुविधाएं मिलेंगी उसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए।
जी हाँ, अभी जो एम्स में जिस तरह की हुई है, से इमरजेंसी में चालीस लोग अगर इकट्ठे आते हैं तो उन सबको देखने के लिए एक तरीके का एक उन्होंने मॉनिटरिंग के साथ साथ सी सी टी वी और सी सी टी वी लगाए हैं। साथ ही चालीस लोग एक साथ देखने की सुविधा जो बनी है उसमें यहाँ पर वेंटिलेटर भी है और के बेड भी।
जी जी संजय, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और अहम जानकारी देने के लिए। तो ऋषिकेश से आपको खबर बता रहे थे जहां पर एम्स की इमरजेंसी में अब चालीस बेड हो गए हैं। इमरजेंसी विभाग की सेवाओं का अब आराम से मरीज जो है लाभ उठा पाएंगे। उत्तरकाशी जनपद के हर्षिल घाटी में नए साल का पहला हिमपात शुरू हो गया था और हर्षिल घाटी को लेकर ही मुखवा, धराली, झाला, सुखी सहित कई क्षेत्र में बर्फबारी हो रही है। और वहीं आज सुबह से उत्तरकाशी जनपद के ऊपरी क्षेत्रों में जमकर हिमपात शुरू हुआ है। वहीं नए साल के तीसरे या चौथे दिन गंगोत्री, हर्षिल, सुखी, मां गंगा के मायके मुखवा में जमकर हिमपात हो रहा है। बता दें आपको कि लंबे समय से लोग हिमपात और बारिश होने की उम्मीद लगाए बैठे थे और इसको लेकर हिमपात शुरू हो गया। हिमपात शुरू होने से लोगों के चेहरे खिल उठे और बर्फबारी रात भर यूं ही जारी रही। तो कल सुबह तक पूरी हर्षिल घाटी बर्फ की सफेद चादर से ढक जाएगी। आपको बता दें कि पर्यटक भी हिमपात का जमकर लुत्फ उठा रहे हैं। और वही बात की जाए गंगोत्री धाम की तो यहाँ पर भी काफी अच्छी बर्फबारी शुरू हो चुकी है, जिससे कि मंदिर प्रांगण सफेद चादर से काफी सुंदर लग रहे हैं। और बात की जाए ठंड की तो ठंड भी कड़ाके की पड़ रही है। और इसी खबर पर हमारे साथ उत्तरकाशी से हमारे सहयोगी सुमित कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुमित, नए साल की शुरुआत हुई और उसके बाद बर्फबारी देखने को मिल रही है, पर्यटकों में किस तरह की खुशी देखने को मिल रही है?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि जैसे ही नया साल नया वर्ष शुरू हुआ है हर्षिल वैली में कई बर्फबारी नहीं हो रही थी, एक शीतलहर यहाँ पर चल रही थी। तो नए साल में कल से यहाँ पर बर्फबारी शाम को देखने को जरूर मिली, बर्फबारी हुई है और काफी अच्छी बर्फबारी हुई, जिसमें कि यहाँ पर जो किसान है, जैसे कि यहाँ पर पर्यटक घूमने आए हैं, उनके यहाँ पर काफी अच्छे चेहरे खिले हुए हैं। और साफ तौर पर किसानों के लिए बर्फबारी काफी जरूरी है। यहाँ पर हर्षिल वैली में सेब के जो किसान हैं, बागवान वाले हैं, उनके लिए सेब के लिए बर्फबारी होनी काफी जरूरी थी। तो इस वर्ष जो नया साल है दो हज़ार तेईस में जो सीजन की है वो पहली बर्फबारी हुई है, तो इसमें काफी खुशी की लहर है स्थानीय लोगों में या पर्यटक में।
जी जी
जी
जी सुमित, दूर दराज से लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं, पर्यटक यहाँ पर पहुंच रहे हैं, तो किस तरह से एंजॉय कर पा रहे हैं बर्फबारी को?
हाँ बिल्कुल, कल की बात मैं आपको बता दूं कि शाम को यहाँ पर हर्षिल वैली या माँ गंगी के शीतकालीन प्रवास मुखबा में अच्छी बर्फबारी देखने को मिली है, क्योंकि यहाँ पर बर्फबारी जैसे ही शुरू हुई तो पर्यटकों ने काफी लुत्फ उठाया है, बर्फबारी का आनंद जरूर लिया है। पर आज की बात की जाए तो आज मौसम सुबह से खुल चुका है, मौसम हल्की धूप जरूर है, पर बर्फबारी जो खेतों में या मार्ग में या किसी स्थान में बर्फबारी देखने को जरूर मिले, जिससे कि पर्यटक काफी बढ़ चढ़ कर शीतकालीन प्रवास मुखबा के लिए रवाना हो रहे हैं, माँ गंगे के दर्शन कर रहे हैं और काफी अच्छा लुत्फ उठा रहे हैं। जी
बिल्कुल सुमित, जिस तरह से पर्यटक खुशी है उनके अंदर और उसी को लेकर सुरक्षा की अगर बात की जाए तो सुरक्षा के क्या इंतजाम यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं?
सुरक्षा की बात की जाए तो जैसे कि यहाँ पर जो खतरा बनता है वो बनता है राष्ट्रीय राजमार्ग पे, क्योंकि राष्ट्रीय राजमार्ग पे जब बर्फ पड़ती है तो जो वाहनों की आवाजाही उसमें फिसलन का भय जरूर पड़ता है। और यहाँ पर जिलाधिकारी की बात की जाए या बी आर ओ की बात की जाए, यहाँ पर सभी लोगों को तैनात किया हुआ है। जहाँ पर ऐसी कहीं पर ऐसी घटनाएं या ऐसी कोई डेंजर जोन है तो वहाँ पर वो देखने की पूरी तैयारी है। जी
जी सुमित, और ठंड से बचने के लिए जो स्थानीय लोग हैं वो क्या कुछ उपाय यहाँ पर अपनाते हैं, उसके बारे में भी थोड़ा जानकारी दे दीजिए।
हाँ जी, यहाँ की बात की जाए जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं उनके लिए एक चुनौती भर होता है, जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं, जो ग्रामीण है, क्योंकि यहाँ पर उनके लिए सबसे काफी दिक्कतें होती है, जो पानी की जमने की जो समस्या है वो काफी दिक्कतें उनके लिए होती है। तो यहाँ पर उनके जो अलाव का सहारा यहाँ पर सभी लोग लेते हैं, क्योंकि अलाव के सहारे ये जो कड़ाके की ठंड है वो दूर होती है। और यहाँ के उनके हिसाब से यहाँ पर ऊनी कपड़ों का काफी यहाँ पर प्रोडक्ट है, ऊनी कपड़ों के यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। जी।
जी सुमित, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और अहम जानकारी देने के लिए। तो उत्तरकाशी से आपको खबर बता रहे हैं, हिमपात शुरू होते ही पर्यटकों का जो जमाड़ जमावड़ा है वो वहां पर देखने को मिल रहा है और इसके साथ ही जो पर्यटक वहां से दूर दराज से पहुंच रहे हैं काफी बर्फबारी को एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं। खबर उत्तरकाशी से है, जहां पर तहसील बड़कोट के ग्राम पिंडकी में एक घर में आग लगने से जलकर राख होने की खबर जो है वो सामने आई है। जिला आपदा प्रबंधन से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि घटना की सूचना पर बड़कोट के पुलिस और फायर सर्विस की टीम घटनास्थल के लिए रवाना हो गई है और पिंडकी गांव में ही जय सिंह पुत्र रमेश सिंह के आवासीय भवन में अचानक आग लगी है और आग पर काबू पाने के लिए स्थानीय ग्रामीणों द्वारा आग बुझाने का प्रयास किया जा रहा था। और इसी खबर पर लगातार हमारे साथ हमारे सहयोगी सुमित कुमार जुड़े हुए हैं। सुमित, जिस तरह से आग लगने की घटना सामने आई है, किस तरह से आग लगी है, पूरा मामला विस्तार से बताइए।
जी मैं बिल्कुल बता दूं कि ये तहसील बड़कोट की ये मामला है। जैसे यहाँ पर शाम को एक आवास है, काफी दो मंजिला मकान था लकड़ी का, यहाँ पर आग जैसे ही लगी तो आग ने इतना विराट रूप धारण किया कि लोगों को इसको बुझाने के लिए ग्राम सारे ग्रामवासी एकजुट हो गए और इसको बुझाने की काफी कोशिश की। आग आग पे वो काबू नहीं पा पाया तो यहाँ पर जो जिलाधिकारी तमाम एस डी आर एफ की टीम को रवाना
जी हम दोबारा संपर्क करने की कोशिश करेंगे सुमित आपसे। तो उत्तरकाशी में बताया जा रहा है कि यहाँ पर घर जलकर जो है राख हो गया है। बताया जा रहा है कि आग, भीषण आग इस घर में लगी थी। फिलहाल आग लगने का कारण अभी तक साफ नहीं हो पाया है और ये भी जानकारी सामने आई है कि घर में रखा सारा सामान इस आग में जलकर राख हो गया है। तो आपको बता दें उत्तरकाशी से खबर है जहां पर आग लगने की घटना जो है वो सामने आई है और इसके साथ ये भी जानकारी सामने आई है कि ग्रामीणों ने आग बुझाने का प्रयास भी किया था और तहसील बड़कोट के ही ग्राम पिंडकी में एक घर में आग लगने से जलकर राख हो गई है। और सुमित कुमार हमारे साथ फिर से जुड़ चुके हैं। सुमित, आप बता रहे थे कि भीषण आग लगी है, फिलहाल आग लगने का कारण साफ हो पाया है क्या?
जी पर आग लगने के जो कारण है वो अभी मामला सामने नहीं आया है, क्योंकि जो ये दो मंजिला मकान था ये तो बिल्कुल आग के कारण पूरा मकान ध्वस्त हो चुका है। आग की आग ने इतना विराट रूप धारण किया। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी ये रही कि यहाँ पर कोई बड़ी अनहोनी नहीं हुई और बड़ी दुर्घटना नहीं हुई, क्योंकि स्थानीय लोगों ने यहाँ पर काफी सूझबूझ के साथ काफी मेहनत करके इस आग पर काबू पाया। जी
जी सुमित, अगर अंदाजे की अगर बात करें तो कितना का इसमें सामान जलकर राख हो चुका होगा?
जी मकान पे दो फैमिली यहाँ पर इस मकान में रहती थी, तो उनका काफी सामान था यहाँ पर, जिन्होंने साफ तौर पर उनके जो सामान है या कागजी पर कार्रवाई है तमाम चीज वो जलकर खाक हो चुकी थी। और यहाँ पर उन्होंने साफ तौर पर जिलाधिकारी को इसके बारे में सूचना जरूर मिली है और सूचना है कि उन्होंने यहाँ पर उनका मुआवजा देने के लिए और मांग भी रखी है जिलाधिकारी ने कि उन पे जांच किया जाएगा और जो जो इनका सामान है वो इनको दिया जाएगा।
जी सुमित, दमकल विभाग मौके पर पहुंचा था या वहां पर लापरवाही देखने को मिली है? तो आपको खबर बता रहे थे उत्तरकाशी से, जहां पर घर में भीषण आग लगने से घर में रखा सारा सामान जलकर राख हो चुका है। फिलहाल आपको बता दें कि आग पर काबू पा लिया गया है। खबर कोतवाली रानीपुर से है, जहां बीती दे, देर के रात ही घर में नकदी और जेवर पर अज्ञात चोरों के द्वारा हाथ साफ कर दिया गया और घटना का पता परिजनों को सुबह उस वक्त चला जब परिजन के लोग सोकर उठे थे। और घर में हुई चोरी में लगभग पाँच लाख के आसपास का सामान चोरी किया गया है, ऐसी जानकारी सामने आई है। आपको बता दें कि चोरी की ये वारदात कोतवाली रानीपुर के सुमन नगर चौकी क्षेत्र के राजपुर में समीम मुल्लाजी के मकान में देर रात हुई, जिसमें चोरों के द्वारा घर में रखी अलमारियों से नकदी और जेवर चुरा लिए गए। सुबह जिस वक्त परिजन सो कर उठे हुए थे और देखा कि अलमारी खुली हुई है और जिसके बाद वहां पर इलाके में ही सनसनी फैल गई और घर के बाहर ज्वेलरी के खाली बॉक्स पड़े हुए भी मिले हैं। आपको बता दें कि परिजनों के द्वारा तत्काल घर में चोरी की सूचना सुमन नगर पुलिस चौकी को दी गई और जिसके चलते ही सुमन नगर चौकी से कांस्टेबल अजय राज रावत और अपने हमराही साथी के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए घटनास्थल का मुआयना किया। परिजनों के द्वारा सुमन नगर चौकी पुलिस को तहरीर देकर चोरी की घटना सूचना दे दी गई और जिसके चलते पुलिस के द्वारा मामले में छानबीन की जा रही है। और इसी खबर पर हमारे साथ हरिद्वार से हमारे सहयोगी इंतजार रजा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इंतजार, जिस तरह से मामला सामने आया चोरी का, कैसे ये चोरी हुई है, पूरी मामला विस्तार से बताइए।
जी बिल्कुल, देखिए मैं आपको बता दूं, ये रानीपुर कोतवाली क्षेत्र के गांव राजपुर का मामला है, जहां एक जो दंपति परिवार है वो अपने घर में सोया हुआ था, जिसके बाद सुबह जब दंपति परिवार वो उठा तो उसे अपने घर में जो ऐसा सामान है वो बिखरा हुआ मिला और उन्होंने जो इसकी जो सूचना है वो स्थानीय पुलिस प्रशासन को दी और ये चोरी का चोरी की घटना का जो पूरा प्रकरण है ये पुलिस को बताया गया और वहाँ जो जो चोरी का जो सामान है उनके द्वारा बताया गया कि लगभग पांच लाख के आसपास की चोरी की घटना को यहाँ पर अंजाम दिया गया है, जिसको लेकर जो रानीपुर कोतवाली की सुमननगर चौकी पुलिस है वो मामले की छानबीन में यहाँ पर जुट गई है। स्थानीय पुलिस प्रशासन के लोग यहाँ मौके पर मौका मुआयना करने के लिए, घटना का निरीक्षण करने के लिए यहाँ पर पहुंचे थे और तमाम जो मुखबिर तंत्र है सबको यहाँ पर सक्रिय किया गया है ताकि इस चोरी का जो खुलासा है वो जल्द किया जा सके। जी
जी इंतजार, ये भी जानकारी सामने आई है कि रात के समय ये चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है, तब तक परिजन सो रहे थे और पूरे मामले की जो जानकारी परिजनों को सुबह लगी है।
जी बिल्कुल, देखिए बताना चाहूंगा क्योंकि जो बताया गया है कि जो परिवार है वो सोया हुआ था और सुबह के वक्त उनको पता चला कि उनके घर में चोरी हो गई है, क्योंकि सामान जो है वो उनको वहां पर बिखरा हुआ मिला। वहीं मैं आपको बता दूं कि पुलिस के द्वारा तमाम जो तंत्र है उसकी सक्रिय किया गया और कहीं ना कहीं जो पारिवारिक सदस्य हैं उनसे भी यहाँ पर पूछताछ लगातार जारी है कि क्योंकि जिस तरह से चोरी की घटना को यहाँ पर अंजाम दिया गया है, क्योंकि कमरे के अंदर घुस जाना और लॉकर की जो चाबियां हैं वो सभी वहीं पर मौजूद मिलना, तो पुलिस कई तरह के यहाँ पर कयास लगा रही है कि शायद जो चोर है कहीं आपास कोई संदिग्ध ना हो, तो इसी तरीके इसी को लेकर के परिवार के सभी सदस्यों से भी यहाँ पर पूछताछ लगातार जारी है और जल्द ही इस जो चोरी का जो खुलासा है वो करने का यहाँ पर दावा पुलिस प्रशासन के द्वारा किया जा रहा है। जी।
बिल्कुल इंतजार, जिस तरह से बताया जा रहा है कि अब चोरी का जो खुलासा है वो कर दिया जाएगा। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हम जानकारी देने के लिए। तो हरिद्वार से आपको खबर बता रहे थे जहां पर चोरों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि यहां पर मकान में देर रात को चोरी हुई है, जिसमें चोरों के द्वारा घर में रखी अलमारियों से नकदी और जेवर चुरा लिए गए हैं। सुबह जिस वक्त परिजन सो कर उठे हुए थे तो देखा कि अलमारी खुली पड़ी है और जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। घर के बाहर ज्वेलरी के खाली बॉक्स पड़े मिले और परिजनों के द्वारा तत्काल घर में चोरी की सूचना पुलिस में दी गई है। फिलहाल पुलिस मामले में जांच में अब जुट गई है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए news world india.